नमस्कार सभी दर्शकों को पापमोचनी एकादशी की हार्दिक शुभकामनाएं। पापमोचनी अर्थात जो हमारे पापों से हमें मुक्त करा दे, जो हमारे पापों को नष्ट करती है, वो पापमोचनी एकादशी है। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, हे धर्मराज युधिष्ठिर, इस व्रत को करने वाले प्राणीजन समस्त पापों से मुक्त हो जाते हैं। धर्मराज ने कहा, प्रभु, इस व्रत का महात्म क्या है और इस व्रत की कथा मैं आपके मुख से सुनना चाहता हूँ। भगवान ने कहा, चैत्र कृष्ण पक्ष की एकादशी को पापमोचनी एकादशी कहते हैं। इस संदर्भ में एक कथा आती है जो कि कुछ इस प्रकार है। एक समय देवराज इंद्र चित्ररथ नाम के एक बड़े सुंदर से वन में अप्सराओं और देवताओं के साथ स्वच्छंद विहार किया करते थे। उसी वन में मेधावी नाम के एक ऋषि भी भगवान की तपस्या में लीन रहते थे। एक बार कामदेव ने विचार किया कि क्यों ना इन ऋषि की तपस्या भंग की जाए, इनकी परीक्षा ली जाए। कामदेव ने मंजू घोषा नाम की एक अप्सरा को तपस्या भंग करने के लिए भेजा। युवावस्था वाले उन ऋषि ने जब मंजू घोषा के आओ भाव, नृत्य गीत आदि को देखा तो उस पर मोहित हो गए। तपस्या भूल करके सत्तावन वर्ष तक उस अप्सरा के साथ मेधावी ऋषि क्रीड़ा में मग्न हो गए। सत्तावन वर्ष के बाद जब मंजू घोषा ने ऋषि से वापस दैवलोक जाने की आज्ञा मांगी, तब उनको भान हुआ कि मैं कहाँ था और मैं क्या कर रहा हूँ। ऋषि को आत्मज्ञान हुआ कि इस अप्सरा के कारण ही मेरी तपस्या भंग हुई है। उनको क्रोध आया और क्रोध में ऋषि ने मंजू घोषा को पिशाचिनी होने का श्राप दे दिया। जब मंजू घोषा ने श्राप की बात सुनी तो ऋषि के चरणों में गिर गई, प्रार्थना करने लगी, प्रभु, इसमें मेरा अपराध नहीं है, मुझसे कामदेव ने कहा था कि मैं आपकी तपस्या को भंग करूं। ऋषि ने उसके अश्रुओं को देखा तो कहा, व्यथित मत हो, चिंता मत करो, तुम पिशाचिनी तो जरूर बनोगी, परंतु पापमोचनी एकादशी का व्रत करना, जिस व्रत के प्रभाव से तुम्हें उस देह से मुक्ति मिल जाएगी और तुम पुनः अप्सरा बन जाओगी। उस अप्सरा ने ऋषि के कहे अनुसार पापमोचनी एकादशी आई। दशमी के दिन से ही उसने अन्न का त्याग कर दिया और एकादशी के दिन व्रत को धारण किया। पूरी रात्रि जाग करके भगवान का हरि नाम लिया। उस दिन उसने कोई पाप कर्म नहीं किया, मन में कोई दुराभाव नहीं लाई और भगवान की ही भक्ति में एकादशी का दिन उसने पूरा बिताया।
जैसे ही द्वादशी का दिन लगा, व्रत का पारायण मंजू घोषा ने किया। उसकी पिशाचनी देह उससे छूट गई और वह पुनः अप्सरा बनकर के देवलोक को चली गई। इधर मेधावी ऋषि जब च्यवन ऋषि के पास आए और उन्होंने अपने पिता को बताया कि किस प्रकार उन्होंने मंजू घोषा को श्राप दिया पिशाचनी होने का, च्यवन ऋषि क्रोधित हुए और उन्होंने कहा, तुम ऋषि हो, साधक हो, तपस्वी हो और तपस्वी क्रोधित हो जाए ये उचित नहीं है। तुमने भी अपराध किया है और अगर तुम भी अपने अपराध का प्रायश्चित करना चाहते हो तो तुम भी पापमोचनी एकादशी का व्रत करो। मेधावी ऋषि ने भी पापमोचनी एकादशी का पूरे विधि विधान से व्रत किया, महात्म सुना, जागरण किया और अपने पिता की आज्ञा से उनके द्वारा किए गए अपराध का उन्होंने प्रायश्चित किया। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, हमारे जीवन में कोई ना कोई अपराध नित्य प्रति हर मनुष्य से होता है। क्योंकि कोई भी मनुष्य इस मृत्यु लोक में परिपूर्ण नहीं है। जो परिपूर्ण है वो भगवान है। हम मनुष्य हैं, कोई ना कोई अपराध जाने में या अनजाने में हमसे अवश्य होता है। उन अपराधों के प्रायश्चित के लिए मनुष्य को चाहिए कि पापमोचनी एकादशी का उपवास अवश्य करे और भगवान से प्रार्थना करे कि हे गोविंद, यदि कोई मुझसे अपराध हुआ है, अगर मैं किसी दंड का भागीदार बनने वाला हूँ, तो इस एकादशी व्रत से मैं अपने प्रायश्चित को कर रहा हूँ। हे प्रभु, मेरे अपराध को आप भुला करके मेरे पापों का नाश करें। ऐसी प्रार्थना हमें भगवान से करनी चाहिए। मैं आशा करती हूँ कि आप सभी अपने अपने अपराधों को दूर करते हुए, बुरे भाव को दूर करते हुए भगवान की सेवा में संलग्न रहेंगे और ठाकुर जी आप सबकी सेवा स्वीकार करते रहेंगे। ऐसी मेरी मंगल कामना है। राधे राधे।